हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं नेहा अग्रवाल और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BITSAT के Physical Chemistry के टॉप 51 क्वेश्चन। ठीक है, तो इसमें स्पेशल क्या है? स्पेशल है, सबसे ज़्यादा जो स्पेशल है बेटा वो है इसकी एनालिसिस रिपोर्ट। कैसे, चलो देखते हैं। ये आप चैप्टर्स जो देख रहे हो मेरे पीछे देखिए, ये वाले जो चैप्टर्स हैं उनके मैंने 2019 से लेकर और 2023 तक उसका एक एनालिसिस रिपोर्ट बनाया है। एनालिसिस रिपोर्ट का फ़ायदा क्या है, हमने 2019 से लेकर 2023 तक की एनालिसिस रिपोर्ट बनाई है बच्चों। ठीक है, तो मुझे ये पता है कि किस चैप्टर का वेटेज कहाँ पर कितना आया है, है ना। 2023 में बोल से कितने क्वेश्चन आए हैं या आयनिक से कितने क्वेश्चन आए हैं या फिर बाकी किसी और चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए हैं, तो आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। जो भी बच्चे अपकमिंग ईयर में कोई भी बच्चा अगर प्रिपरेशन कर रहा है BITSAT के लिए तो उसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा इस चीज़ को देखते हुए कि Physical Chemistry में उसको कहाँ से सबसे ज़्यादा वेटेज मिल रहा है क्वेश्चंस के लिए। ठीक है बच्चों, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन से, चलिए देखते हैं। ओके, फ्रैंकल और शॉटकी डिफेक्ट्स कौन से हैं हमारे? फ्रैंकल और शॉटकी डिफेक्ट्स किसके अंदर होते हैं? सबसे पहली बात, अगर मैं आंसर की बात करूं यहाँ पर तो वो होता है आपका क्रिस्टल डिफेक्ट्स। ठीक है, क्रिस्टल डिफेक्ट्स में क्या होता है जनरली, सबसे पहले अगर हम एग्जाम्पल के लिए बात करें तो मैंने लिखा A plus B minus, then A plus, then again B minus, यहाँ पे ले लिया B minus A plus B minus A plus. अच्छा ठीक है, यहाँ पर अगर मैं पूरा का पूरा बैच जो है वो हटा दूँ, ठीक है, तो ये पूरा बैच अगर हटता है, यहाँ पे मैं अगेन एक और बना देती हूँ B minus A plus and B minus. अगर इस पूरे बैच को हटा दिया तो इस टाइप के जो डिफेक्ट्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम लोग, शॉटकी डिफेक्ट्स। अब फ्रैंकल के अंदर क्या होता है, फ्रैंकल के अंदर अगेन हम लोग एक और स्ट्रक्चर बना लेते हैं, A plus B minus A plus B minus, फिर ये हो जाएगा आपका B minus A plus B minus A plus. यहाँ पर अगर मान लीजिए मैंने ए प्लस को हटा दिया यहाँ से, तो यहाँ पे क्या बन जाता है, वॉइड क्रिएट होता था बच्चों। क्या होता है, वॉइड क्रिएट होता है। तो इस टाइप के जो डिफेक्ट्स होते हैं उनको बोलते हैं फ्रैंकल डिफेक्ट्स, और इस टाइप के जो डिफेक्ट्स होते हैं वो होते हैं शॉटकी डिफेक्ट्स, और ये जो होते हैं वो किसके अंदर होते हैं, आपके क्रिस्टल डिफेक्ट्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the Bohr orbit radius for the hydrogen atom n equals to 1 is approximately, आपको दे रखा है रेडियस दे रखा है बेटा कितना, 0.530 angstrom. The radius for the first excited state n equals to 2 orbit is, angstrom में निकालना है रेडियस के लिए, बोर के लिए जो फॉर्मूला है वो r equals to क्या होता है बच्चों, n square by z into 0.530 angstrom, right बच्चों। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे किसकी, n की वैल्यू की, तो n की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें, 2 दे रखी है, तो ये हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई बाय 2। Z की वैल्यू हाइड्रोजन के लिए क्या होगी बच्चों, 1 होगी, तो 1 मल्टीप्लाई बाय 0 पॉइंट क्या हो जाएगा आपका 530 एंगस्ट्रॉम। ठीक बच्चों, जब हम लोग इस डेटा को सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 2.12। डन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how much ethyl alcohol must be added to 1 litre of water, okay, so that the solution will freeze at 14 degree Celsius. इसके लिए के एफ दे रखा है आपका 1.86 डिग्री, अ, डिग्री सेल्सियस पर मोल दे रखा है, ठीक है। डेल्टा टी एफ अगर हम लोग बात करते हैं बच्चों, डेल्टा टी एफ क्या होता है, टी एफ माइनस क्या लिखते हैं हम लोग, टी एफ स्टार लिखते हैं बेटा, इस तरीके से लिखते हैं ना सोल्यूशन का। ये क्या हो जाएगा आपका वाटर के लिए हो जाएगा, हो जाएगा आपका सोल्यूशन के लिए हो जाएगा, ठीक है। टी एफ हमारे अगर हम लोग वाटर के फ्रीजिंग पॉइंट के लिए बात करें तो कितना होता है, 0 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये 14 ना होके ये हो जाएगा बेटा माइनस फोर्टीन होगा, ये डेटा है ना, ठीक है। तो हो जाएगा माइनस, यहाँ पे हो जाएगा माइनस फोर्टीन, तो ये टी एफ आपका कितना है, डेल्टा टी एफ आपका कितना आएगा बच्चों, 14। बात समझ में आ रही है, 14 डिग्री सेल्सियस आ जाएगा यहाँ पे, बात समझ में आ रही है, ठीक। अब हमारे पास डेल्टा टी एफ का अगर हम लोग फॉर्मूला लें तो, तो ये होता है बेटा delta T F equals to K F into होती है आपकी मोलैलिटी, मोलैलिटी है ना। मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा आपका K F equals to number of moles multiply by 1000 divided by क्या हो जाएगा आपका वेट, वेट लिख देते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई, ये मल्टीप्लाई का सिंबल है, गलती से लग गया है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 14 इक्वल्स टू के एफ का वैल्यू आपको गिवन है कितना है 1.86 multiply by number of moles हमें कैलकुलेट करने हैं, right, and this is 1000 और ये हो जाएगा आपका कितना, ये हो जाएगा आपका 1 के जी, या फिर इसको लिख देते हैं यहाँ पे भी 1000 ग्राम लिख देते हैं, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा पूरा का पूरा। तो नंबर ऑफ मोल्स अगर हम लोग निकालेंगे तो हो जाएगा 14 अपॉन 1.86। बात समझ में आ रही है आप सारे बच्चों को? तो इसका आंसर जो है बच्चों, जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका 7.5 मोल। क्या किया हम लोगों ने, सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है, कोशिश करो यहाँ पे BITSAT के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं ना बच्चों वो कंपैरेटिवली आसान आते हैं, तो कोशिश करो फॉर्मूले सिर्फ लगाने की। इसके अंदर क्वेश्चन दे रखा है how much ethyl alcohol must be added to 1 litre of water, ठीक है। तो मेरे को ये तो पता चल गया एक तो पानी है और उसके बाद इथाइल अल्कोहल का क्या बना रहे, सोल्यूशन बना रहे हैं, तो उन्होंने कितने पे फ्रीज करवाया है, माइनस फोर्टीन डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज करवाया है। डेल्टा टी एफ जो होता है, जो हम लोग निकालते हैं, इसका डिफरेंस जो निकालते हैं वो निकालते हैं टी एफ माइनस क्या निकालते हैं, टी एफ स्टार, यानी कि हम लोग जो सोल्यूशन का लेते हैं वो यहाँ पे लेते हैं और एक इसका लेते हैं हमारे पास वाटर का है, तो जीरो माइनस क्या हो जाएगा, माइनस फोर्टीन हो जाएगा। तो यहाँ पे डेल्टा टी एफ क्या आ जाएगा आपका 14 डिग्री सेल्सियस। अगेन अगर हम लोग बात करते हैं टी एफ के लिए, जो के एफ की वैल्यूज में जो आता है, तो delta T F equals to क्या होता है, के एफ इंटू क्या हो जाएगा, मोलालिटी। मोलालिटी का फॉर्मूला निकाल के हमने क्या निकाल दिया, इसके नंबर ऑफ मोल्स, तो ये आ जाएगा आपका लगभग 7.5 मोल।
बात समझ में आ रही है आप सारे बच्चों को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है plot showing the variation the rate constant K with the temperature T are given below the plot. अच्छा, आर्हेनियस इक्वेशन के बारे में बात कर रहे हैं। आर्हेनियस इक्वेशन होती क्या है? आर्हेनियस जो इक्वेशन होती है वो होती है k इक्वल्स टू ए ई की power minus E A upon R T, ठीक है, ये होती है। ठीक, यहाँ पे अगर हम इसकी बात करेंगे तो ये क्या होता है बेटा, ये ये आपका है रेट कांस्टेंट, ये क्या हो जाएगा आपका रेट कांस्टेंट, और ये जो होता है वो क्या होता है आपका आर्हेनियस कांस्टेंट, ये हो जाएगा आपका आर्हेनियस कांस्टेंट। बात समझ में आ रही है आप सारे बच्चों को? ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे टेम्परेचर अगर बढ़ेगा, अगर रेट कांस्टेंट, अगर टेम्परेचर अगर इंक्रीज होगा तो आपका रेट कांस्टेंट भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो ग्राफ के लिए अगर हम बात करें तो ये क्या करेगा, एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगा, तो आपका आंसर वन जो होगा वो हो जाएगा आपका, इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन है हमारा, which of the following method is used for coagulation of the sol. Coagulation जो होता है बच्चों वो किसके लिए होता है, कोलाइडल सॉल्यूशंस के लिए। कोलाइडल सॉल्यूशंस की अगर हम लोग बात करेंगे, जो कोलाइडल सॉल्यूशंस होते हैं उनको हम लोग दो तरीके, इसके अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव वाले पार्ट होते हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं पॉजिटिव के लिए, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव। पॉजिटिव वाले जो होते हैं उनके अंदर आते हैं आपके ऑक्साइड्स और हाइड्राइड्स, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं नेगेटिव वाले के लिए, नेगेटिव वाले के अंदर अगर हम बात करेंगे बच्चों तो ये आते हैं सल्फाइड्स और कौन से आते हैं, मेटल सोल्यूशन। जब भी हम लोग, अगर मान लीजिए मुझे इसको करवाना, ऑक्साइड या हाइड्राइड को करवाना है, तो हम कौन सा वाला लेते हैं, नेगेटिव वाला। और अगर हमें पॉजिटिव वाला करवाना है, अगर हमें नेगेटिव वाला करवाना है तो कौन सा इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं हम लोग, पॉजिटिव वाला लेते हैं। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर अगर आप बात करोगे, जैसे ऑप्शन हम लोग देखते हैं by mixing opposite charge sol, जो कि मैंने आपको अभी भी बताया, अगर पॉजिटिव वाला है तो वो कौन सा लेगा, नेगेटिव वाला लेगा, और नेगेटिव वाला अगर है तो वो कौन सा लेगा, पॉजिटिव वाला लेगा। नेक्स्ट ये वाला ऑप्शन सही है। नेक्स्ट आपका बाय इलेक्ट्रोफोरेसिस, इलेक्ट्रोफोरेसिस भी ये इसी टाइप का होता है बेटा, इस टाइप की एक ट्यूब होती है, ठीक है। इसको यहाँ पे मान लीजिए मैंने इलेक्ट्रोड लगा दिया और इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक। यहाँ पे सोल्यूशन भरा हुआ है सारा का सारा आपका कोलाइडल। जैसे मान लीजिए ये आपका पॉजिटिव साइड है तो यहाँ पे क्या लेना है हमको, नेगेटिव वाला सोल्यूशन लेना है, वही मतलब अपोजिट चार्ज के थ्रू जाते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये भी सही है, इलेक्ट्रोफोरेसिस भी सही है, बाय एडिशन द इलेक्ट्रोलाइट्स ये भी सही है। तो इसका आंसर जो होगा वो कौन सा होगा आपका, all of the above. Next question पे मूव करें बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, kinetic theory of gases proves.
सी काइनेटिक थ्योरी जो होती है वो है आपकी आइडल गैसेस के लिए। तो आइडल गैसेस के लिए आप सारे लॉज प्रूव करते हो, बॉयल्स लॉ भी प्रूव करते हो, चार्ल्स लॉ भी करते हो, अवोगाद्रो भी करते हो, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ऑल ऑफ दीज। ओके बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एंथैल्पी फॉर कंबशन निकालना है सी टू एच फोर के लिए, डेटा हमें गिवन है। चलिए ठीक है, देख लेते हैं। क्वेश्चन है आपको एंथैल्पी ऑफ कंबशन के लिए, तो हमारे पास सबसे पहले इक्वेशन लिखी हुई C two H four plus क्या लिखेंगे बेटा, O two changing into what, C O two plus H two O. Combustion के लिए यही लिखेंगे बच्चों। सबसे पहले इसको बैलेंस कर लो, सी टू एच फोर है तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं बच्चों, करेक्ट है, ठीक है। हाइड्रोजन फोर, इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ऑक्सीजन कितने आ रहे हैं, टू टू ज़ा फोर सिक्स, थ्री से मल्टीप्लाई कर लें इसको। ये रिएक्शन आपकी ये वाली इक्वेशन क्या हो गई, बैलेंस हो गई। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, डेल्टा एच दे रखा है आपको। ओके, तो डेल्टा एच के लिए अगर हम बात करेंगे कंबशन के लिए, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, आ, मेरे हिसाब से बराबर हो जाएगा आपका delta H product minus delta H किसका हो जाएगा आपका, रिएक्टेंट का, ठीक है। वैल्यूज पुट कर देते बच्चों। प्रोडक्ट के लिए अगर हम लोग बात करते हैं, प्रोडक्ट हमारे पास टू मल्टीप्लाई बाय, हमें कार्बन डाइऑक्साइड के लिए डेटा क्या दे रखा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड है, सी टू एच फोर के लिए हमारे पास दे रखा है फिफ्टी टू, ठीक है। ये माइनस थ्री नाइन्टी फोर दे रखा है आपको सी ओ टू के लिए, और एच टू के लिए दे रखा है ये वाला माइनस टू एटी सिक्स। तो चलो कर लेते हैं, टू इंटू क्या हो जाएगा माइनस थ्री नाइन्टी फोर सबसे पहले, ठीक है। नेक्स्ट आपका प्लस में टू मल्टीप्लाई बाय वाटर के लिए क्या डेटा दे रखा है इन्होंने, वाटर के लिए डेटा दे रखा है minus two eighty six minus next आपका सी टू एच फोर के लिए दे रखा है, सी टू एच फोर के लिए आपके लिए डेटा दे रखा है फिफ्टी टू प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो। बच्चों जब हम इस पूरे डेटा को सॉल्व करेंगे, जब हम इस पूरे डेटा को सॉल्व करेंगे तो आपका जो आंसर है वो आएगा minus one four one two kilo joule per mole, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों, ठीक है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है, डेटा दे रखा है आपको, ओके, ये दे रखा है आपका ए, अच्छा एडिशन ऑफ इलेक्ट सॉरी हाँ एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन और loss of electron, gain of electron और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, ऐसा बोलना चाहिए मुझे, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है आपका रिडक्शन, यानी कि आपको ये रिडक्शन का डेटा दे रखा है सारा सबके अंदर, राइट, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है based on the data reducing power पूछ रहा है F E plus two B, okay increasing order के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले अपन लोग एलिमेंट का लिख लेते हैं और यहाँ पे डेटा मेंशन कर देते हैं। तो सबसे पहले अपन आयरन का लिखते हैं एफ ई प्लस टू के लिए, देन किसके लिए है आपका एल्यूमिनियम के लिए है, एल्यूमिनियम और सॉरी यहाँ पे इस तरीके से। नेक्स्ट है आपका किसके लिए बच्चों, एल्यूमिनियम के लिए है, और आपका थर्ड वाला है बी आर माइनस के लिए, ठीक है। ई नॉट मैं लिख रही हूँ यहाँ पे, रिडक्शन वाला डेटा दे रखा है तो मैंने ई नॉट रिडक्शन के लिए लिख दिया है। जो ये वाला दे रखा है आपका एफ ई प्लस टू के लिए, वो ये डेटा है बेटा। पॉजिटिव में क्या है जीरो पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है, एल्यूमिनियम के लिए अगर बात करेंगे तो हो जाएगा कितना, माइनस वन पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। और अगर हम बात करेंगे किसके लिए, ब्रोमीन के लिए अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा पॉजिटिव वन पॉइंट जीरो एट, ये दे रखा है आपका गिवन डेटा है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे इसके किसके लिए, ये रिडक्शन का है, अगर मैं ऑक्सीडेशन के लिए बात करूंगी तो कितना हो जाएगा बेटा, नेगेटिव में चला जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, ये वाला क्या हो जाएगा आपका minus one zero point seven seven हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा पॉजिटिव वन पॉइंट सिक्स सिक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा नेगेटिव वन पॉइंट जीरो एट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप इसके लिए बात करोगे तो आपसे पूछा रिड्यूसिंग पावर, रिड्यूसिंग पावर किसकी होगी ज़्यादा, यहाँ पे देखो सबसे ज़्यादा किसकी है आपकी, एल्यूमिनियम की है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो एफ ई प्लस टू की है, सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम की है, उसके बाद किसकी है, एफ ई प्लस टू की है। डेटा के अकॉर्डिंग लगाना बेटा, और कुछ भी नहीं करना, सिर्फ डेटा को ध्यान में रखते हुए कर सकते हो इस क्वेश्चन को। और नेक्स्ट किसकी है, बी आर माइनस माइनस की। इंक्रीजिंग ऑर्डर देख लेते हैं। ओके, फर्स्ट ऑप्शन जो होगा आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, करेक्ट ऑप्शन, एल्यूमिनियम की सबसे ज़्यादा, then F E plus two की एंड then B R minus की, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों। ओके, अगर इस क्वेश्चन के अंदर देखें तो हमें दो डायग्राम दे रखे हैं, फर्स्ट और सेकंड। अगर फर्स्ट डायग्राम के लिए हम लोग बात करते हैं तो ये जा रहा है तुम्हारा, अच्छा एक्स से तो इसका कोई लेना देना नहीं है, तो ये जा रहा है तुम्हारा वाई और जेड के अंदर, तो ये हो गया तुम्हारा डी वाई जेड, ठीक है। ये वाला तो आपका फर्स्ट वाला अगर आप देखोगे तो इसका एक्स से कोई लेना देना नहीं है, एक्स ये जेड पे जा रहा है और दूसरा लोब किस पे जा रहा है आपका, वाई पे जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे यहाँ पर तो जेड आपका अलग से है और ये ऑन द एक्सिस जा रहे हैं एक्स और वाई में, तो ये हो जाएगा आपका D X square minus Y square, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन नहीं, सेकंड ऑप्शन मुझे करेक्ट लग रहा है, थर्ड ऑप्शन भी चेक कर लेते हैं, एक्स जेड नहीं नहीं, तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों आपका, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी मूव करते हैं बच्चों। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the radius of the third orbit, Bohr orbit दे रखा हाइड्रोजन एटम के लिए R three, okay, and fourth orbit के लिए बो, अच्छा ओके, ठीक है। तो अगर मान लीजिए मुझे आर थ्री कैलकुलेट करना है, यहाँ पे कर लेते हैं बच्चों, इधर करना है आर थ्री अगर कैलकुलेट करना है तो रेडियस के लिए वैल्यू फॉर्मूला क्या होता है, एन स्क्वायर बाय जेड क्या होता है, multiply by zero point five two nine angstrom, ये लिखते हैं, यस, ठीक है। एन की वैल्यू क्या दे रखी है इसके लिए, तीन दे रखी है, तो ये हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री। हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, वन मल्टीप्लाई बाय क्या हो जाएगा ये zero point five two nine as it is. अगर मान लीजिए मुझे आर फोर निकालना है तो क्या हो जाएगा, उसके लिए एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी, तो four multiply by four divided by one multiply by zero point five two nine. अब ये वैल्यू निकलवा रहा है फोर से, अच्छा आर फोर से आर थ्री की, R four by R three कर दीजिए, क्या हो जाएगा ये सिक्सटीन बाय नाइन हो जाएगा बच्चों। और अगर मुझे लिखना है तो ये इस तरीके से आ जाएगा, आर फोर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा sixteen by nine multiply by R three.
Sixteen by nine multiply by R three. तो ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। देख लीजिए, चेक कर लीजिए कौन सा है, sixteen by nine multiply by R three. Done बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। हाँ जी बच्चों, तो सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। तो हमें दे रखा है भाई स्लोप दे रखा है, L N T, L N दे रखा है पी अपॉन पी नॉट। चलिए ठीक है, देखना इस क्वेश्चन को बच्चों, मैंने इसमें स्लाइड ऐड की है। तो के इक्वल्स टू क्या होता है, के इक्वल्स टू होता है one upon T L N P naught upon P. यही फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो इसको ऐसे लिख सकती हूँ कि L N P naught upon P, यहाँ पे पी और पी नॉट पता है क्या होता है क्या, के टी। यहाँ पे बता देती हूँ, चलो पी नॉट जो होता है बच्चों वो होता है आपका इनिशियल प्रेशर, ठीक है। पी नॉट जो होगा वो क्या होगा आपका इनिशियल प्रेशर, और पी जो होता है बच्चों वो क्या होता है आपका pressure at time T, T time पे जो प्रेशर होता है, ठीक है। अच्छा अगर हम, अच्छा अगर बुरा नहीं मानो तो मैं ऐसा कर दूं क्या, L N P upon P naught ऐसा कर सकते हैं क्या, equals to minus K T कर दूं, बताओ बुरा तो नहीं लगेगा तुम्हें, नहीं? चलिए ठीक है। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये वाला जो ग्राफ बन रहा है इसको हमने ले लिया y, ये हो गया मेरा m और ये हो गया मेरा x, ठीक है। अच्छा m को रिलेट करते हैं, स्लोप को रिलेट करते हैं, m इक्वल्स टू मैंने लिखा माइनस के, तो हमारे पास इसकी वैल्यू गिवन है बच्चों, m की स्लोप की वैल्यू गिवन है ये वाली minus three point four six five into ten की पावर फोर, ये वाली वैल्यू रख देंगे उस वाली स्लोप के अंदर। देखिए एक बार रख के minus three, okay, M equals to क्या हो जाएगा three point four six five multiply by ten की पावर क्या दे रखा था, फाइव दे रखा था शायद से ना, ठीक। अच्छा अच्छा अगर हम लोग ये हाफ लाइफ के लिए बात कर रहे हैं, राइट, हाफ लाइफ के लिए अगर बात करते हैं रिएक्शन के लिए तो क्या होगा बेटा, यहाँ पे क्या होती है, टी हाफ क्या होता है, टी हाफ इक्वल्स टू क्या होता है, L N two by K होता है, यस। तो यहाँ पे के, ये के की वैल्यू आ गई आपकी पूरी की पूरी, स्लोप एम की वैल्यू है, के की वैल्यू जो आएगी हमारी ये वाली आ जाएगी, यहाँ पे इक्वल्स टू के भी लिख देती हूँ मैं ताकि आपको एकदम ईजी हो जाएगा समझने में। तो हो जाएगा आपका zero point six nine divided by ये हो जाएगा आपका three point four six five multiply by ten की पावर फाइव। और ये लमसम आपका ऑप्शन देख लेते हैं, ये लमसम जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो it will be equal to two into ten की पावर, ये हो जाएगा आपका, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस फाइव सेकेंड्स। ठीक है बच्चों, क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चे, देखना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a solid lattice the cation has a left a lattice site. ठीक है, कैटायन ने लेफ्ट लैटिस साइट लेफ्ट किया, is located and interstitial interstitial position, lattice defect is Frenkel defect बोलते हैं बेटा। मैंने बोला था कि वॉइड क्रिएट हो जाता है और वो क्या होता है, जहाँ पे हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन याद कीजिए, क्वेश्चन नंबर वन में हम लोगों ने डिस्कस किया था ए प्लस बी माइनस, वहाँ से मैंने एक पॉजिटिव हटा दिया, तो वो जो वॉइड क्रिएट होता है उसकी वजह वो कहाँ पे आपका जाता है, इंटरस्टिशियल पोजीशन पे चला जाता है। तो ये डिफेक्ट कौन सा होगा आपका, Frenkel defect. Next question, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following solution of KCL, KCL के लिए बात करें highest value of specific conductance. देखो बच्चों, जहाँ पे आ, इसको ऐसे मान के चलो, जहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगी, जहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगी वहाँ पे क्या होगा, कंडक्टेंस ज़्यादा होगा। कंडक्टेंस क्या होगा, ज़्यादा होगा। कंडक्टेंस ज़्यादा होगा तो वहाँ पे स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी क्या होता है, स्पेसिफिक कंडक्टेंस भी क्या होता है, ज़्यादा होता है। और जहाँ पे स्पेसिफिक कंडक्टेंस ज़्यादा होता है वहाँ पे मोलार स्पेसिफिक कंडक्टेंस जो होता है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो यहाँ पे कंसंट्रेशन अगर आप बात करेंगे तो ज़्यादा किसकी होगी, तो ये 1.0 एन हो जाएगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करते हैं, in van der Waals equation of state for a non ideal gas, किसके लिए है, नॉन आइडल गैस के लिए। The term that accounts for intermolecular forces. अच्छा, अगर हम लोग बात करते हैं नॉन आइडल गैस के लिए तो हमारे पास फॉर्मूला जो होता है वो ये होता है बेटा, P plus A upon V square, यहाँ होता है आपका V minus B equals to होता है आर टी। यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है ना, ये वाला P plus A upon V square, ये किसको शो करता है, किसको रिप्रेजेंट करता है बच्चों, ये करता है आपका इंटरमोलिकुलर फोर्सेस को रिप्रेजेंट करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा P plus A upon V square. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी तक आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन आते हैं BITSAT के जितने भी क्वेश्चन आते हैं बच्चों, वो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, मीडियोकर लेवल के क्वेश्चन है, कुछ बहुत ज़्यादा आसान है, कुछ थोड़ा बहुत आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा। बाकी अगर लेवल देखा जाए तो लेवल कैसा आता है, मीडियोकर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। Okay, point out the false statement. False statement बताना है। The colloidal solution of a liquid in liquid solution, liquid is liquid in liquid is called gel. No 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 no, तो ये लिक्विड इन लिक्विड जेल तो नहीं होता। लिक्विड इन लिक्विड क्या होता है आपका, इमल्शन। क्या होता है, इमल्शन। और लिक्विड इन सॉलिड जो होता है, अगर हम बात करते हैं लिक्विड इन सॉलिड की, तो वो क्या होता है आपका, जेल। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट एक तो रॉन्ग है फर्स्ट वाला। सेकंड वाला है Hardy rule is related with coagulation, ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ये ट्रू है बेटा। अपन ना इसको थोड़ा सा और बढ़िया से कर देते हैं। ये वाला, ये वाला जो है ये है आपका फॉल्स स्टेटमेंट। अच्छा, नेक्स्ट वाले के लिए बात करते हैं, ये वाला आपका ट्रू है। Next, Brownian movement and Tyndall effect are shown by the colloidal system, ये भी ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, gold number is measure of protective power of lyophilic, ये भी ट्रू है। ठीक है, तो आपका आंसर जो आएगा, ये फर्स्ट स्टेटमेंट के लिए बात करें तो फर्स्ट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बॉन्ड एनर्जीज दी हुई हैं हाइड्रोजन हाइड्रोजन और क्लोरीन क्लोरीन के लिए, और आपसे पूछ रहा है delta H F for H C L is दे रखा है। अच्छा, H C L bond enthalpy पूछ रहे हैं एच सी एल के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले अपन लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इक्वेशन लिखेंगे। इक्वेशन क्या है, one by two H two plus one by two C L two changing into क्या हो जाएगा, ये एच सी एल बन जाएगा बच्चों, ठीक है। हमको डेल्टा एच किसके, एच एफ दे रखा है किसके लिए, एच सी एल के दे रखा है कितना, माइनस नाइन्टी दे रखा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हम लोग डिफरेंट पेन यूज़ कर लेते हैं सो दैट कि आपको दिक्कत नहीं आएगी ना आइडेंटिफाई करने में। इधर देख लेते हैं, तो मैं लिख लेती हूँ delta H H C L equals to, ये हो जाएगा आपका समेशन ऑफ बॉन्ड एंथैल्पी किसके लिए, रिएक्टेंट के लिए माइनस बॉन्ड एंथैल्पी, यहाँ पे नीचे लिख देते हैं बॉन्ड एंथैल्पी किसके लिए हो जाएगी, रिएक्टेंट के लिए माइनस बॉन्ड एंथैल्पी किसके लिए हो जाएगी आपकी, प्रोडक्ट के लिए, यानी कि एच सी एल के लिए, राइट। ये दे रखा है आपको, इसका डेटा दे रखा है कितना, माइनस नाइन्टी दे रखा है बच्चों, माइनस नाइन्टी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा वन बाई टू। हाइड्रोजन के लिए कितना दे रखा है आपको, ये दे रखा है आपको four thirty plus one by two, chlorine के लिए दे रखा है आपको टू फोर्टी, राइट। और ये आपको फाइंड आउट करवा रहा है, तो हम आराम से निकाल सकते हैं summation of bond enthalpy HCl के लिए ऑफ एच सी एल कर सकते हैं सॉल्व। तो summation of bond enthalpy of HCl अगर हम लोग निकालेंगे तो ये हो जाएगा आपका टू वन फाइव, और यहाँ से अगर हम इसको कैंसिल आउट करेंगे तो आ जाएगा वन ट्वेंटी। तो इसको ऐड कर लेते हैं बच्चे, ये हो जाएगा आपका two one five plus one twenty plus क्या हो जाएगा नाइन्टी। जब इसको ऐड करेंगे तो मेरे हिसाब से ये आंसर आना चाहिए four twenty five kilo joule mole inverse. Then बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, गिवन दैट आपको डेटा दे रखा है और फाइंड आउट करवा रहा है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को, ठीक है। चलिए ठीक है, तो सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे यहाँ पे रिडक्शन वाला पॉइंट जो जा रहा है वो मैक्सिमम किसके साथ जा रहा है, इसके साथ जा रहा है, S two O eight two minus के साथ। तो सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग जिसका होता है वही क्या होता है आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो क्या जाएगा आपका S two O eight minus two. Next question पे मूव करते हैं बच्चों। हाँ, the amount of zinc required to produce two twenty four, ये आपका मोल कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, ठीक है, आसान क्वेश्चन है, देख लीजिए। Treatment with dilute H two S O four, dilute H two S O four के साथ करवा रहे हैं तो बताना है। तो रिएक्शन लिखते हैं Z N plus H two S O four, क्या बनेगा कंपाउंड आपका Z N S O four plus H two, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो एच टू बन रहा है तुम्हारा एक मोल, है ना, और जेड एन भी बन रहा है एक मोल। अगर मान लीजिए हम बात कर रहे हैं, अगर मान लीजिए बच्चों इसका अगर एक मोल बन रहा है, है ना, इसका अगर एक मोल बन रहा है तो इसके, इसका प्रोडक्ट एक मोल बनाने के लिए जिंक का कितना लग रहा है, इसका भी वन मोल ही लग रहा है, यस और नो, ये वाली बात समझ में आ रही है। मैं कह रही हूँ कि भैया एच टू जो बन रहा है वो कितना बन रहा है, वन मोल बन रहा है। ये अगर आप इसको क्या करोगे, रिएक्शन को अगर हम बनाएंगे तो देखोगे ना इक्वेशन को बैलेंस करके, तो इसका कितना बन रहा है वन मोल, तो इसका कितना रिक्वायर्ड है, इसका भी वन मोल ही बना रहा है, रिएक्ट इसका वन मोल ही कर रहा है, तो इसका भी कितना रिक्वायर्ड है बच्चे, वन मोल रिक्वायर्ड है। अब इसके हम लोग निकाल लेते हैं, टू ट्वेंटी फोर एम एल दे रखा है इसका, तो निकाल लेते हैं इसका, तो ये है आपका टू ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई हो जाएगा twenty two point four. M L को अपन ने किसमें कन्वर्ट कर लिया, टेन की पावर माइनस थ्री, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा आपका टेन, तो ये आ जाएगा तुम्हारा टेन की पावर माइनस टू लिख दो इसको, बुरा नहीं मानो तो। अगर इसका टेन की पावर माइनस टू जा रहा है तो इसका भी कितना जाएगा बच्चे, टेन की पावर माइनस टू जाएगा, ठीक है। तो आप लोग वेट निकाल सकते हो जिंक का, तो वेट ऑफ जिंक कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा टेन की power minus two multiply by sixty five, तो इसका आंसर जो जाएगा zero point six five mole. Option B जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखते हैं। हमें दे रखा है स्पेसिफिक कंडक्टेंस दे रखा है, के एफ दे रखा है हमें zero point one molar sodium chloride के लिए, ये दे रखा है आपको one point six zero six दे रखा है। चलिए ठीक है, हमसे बात कर रहे हैं मोलार कंडक्टेंस के, कंडक्टेंस के लिए, तो इसका फॉर्मूला होता है K F into thousand divided by क्या होता है, मोलारिटी। आसान क्वेश्चन है, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है सिर्फ। तो ये हो जाएगा तुम्हारा one point zero six into ten की power minus two multiply by thousand divided by कितने मोलर दे रखा है आपको, जीरो पॉइंट वन मोलर दे रखा है। तो जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो ये आएगा आपका वन पॉइंट सिक्स, ये हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय टेन कर दें इसको, टेन की पावर माइनस टू, ये है टेन की पावर माइनस फोर, तो ये बचेगा आपका one point six into ten की पावर टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बेटा, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बिल्कुल एकदम सिंपल सा है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ओके हाँ, तो हमारे पास वैल्यू दे रखी है जीरो पॉइंट वन मोलर और one point three four percent alpha की वैल्यू दे रखी है, कितना आयोनाइज हो रहा है, ठीक है। तो वैल्यू पुट कर देंगे बच्चे, ये हो जाएगा zero point one multiply by one point three four divided by क्या हो जाएगा आपका हंड्रेड का स्क्वायर। और जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, आंसर देख लेते हैं एक बार, ऑप्शंस क्या क्या दे रखे हैं, ठीक है। ऑप्शंस दे रखे हैं आपके one point eight two into, हाँ तो ये लमसम इसके बराबर आएगा बेटा, वन पॉइंट एट टू के बराबर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों, कैलकुलेट करके एक बारी, मैंने कैलकुलेट अच्छे से किया है बच्चों, आप लोग भी ज़रूर से कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, binary liquid solution is prepared by mixing of n heptane. N heptane और इथेनॉल दे रखा है, ठीक है। इथेनॉल जो होता है वो कैसा होता है आपका, पोलर होता है, है ना, और एन हेप्टेन जो होता है वो आपका कैसा होता है बेटा, नॉन पोलर होता है, ठीक। Which one of the following statement is correct regarding the behaviour of the solution? Behaviour बताना है सोल्यूशन का, ठीक है बेटा। अगर हम बात करते हैं किसके लिए, यहाँ पे पोलर पोलर जैसे हम लोग बात करेंगे ना, जैसे इंटरेक्शंस हम लोग करवाते हैं, तो अगर आप इथेनॉल का और किसका करवाओगे, एन हेप्टेन का करवाओगे तो वीकर इंटरेक्शन होगा। यहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं किसके लिए, इथेनॉल इथेनॉल के लिए और एन हेप्टेन एन हेप्टेन के लिए बात करेंगे तो कैसा होगा, स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो राउल्ट्स लॉ कहता है कि ये टाइप का जो इंटरेक्शन होता है वो कौन सा होता है आपका, नॉन आइडियल होता है पहली चीज़, और ये पॉजिटिव डेविएशन शो करता है।
ओके, तो ऑप्शन सेकंड जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। डन बच्चों? ओके बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, फॉर द गिवन ईएमएफ दे रखा है आपको for the given cell chromium chromium plus three के लिए। ओके, तो ये दे रखा है आपको किसका, uh, ये दे रखा है आपको एनोड के लिए, ठीक है, और ये वाला दे रखा है कोबाल्ट का, आपको दे रखा है आपको कैथोड के लिए। आसान क्वेश्चन है, हम लोग कैसे लिख सकते हैं इसको, E naught cell equals to E naught cathode minus E naught anode. तो ये हो जाएगा आपका, ये दे रखा है आपको माइनस जीरो पॉइंट टू एट है ना, ये दे रखा है माइनस एनोड के लिए कितना डेटा दे रखा है हम लोगों को, माइनस, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वो माइनस जीरो पॉइंट सेवन फोर दे रखा है बच्चों, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फोर और इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा सेवन फोर फोर्टीन, ये हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट, हाँ, फोर सिक्स। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव 0.46 वोल्ट। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the, uh, reaction SO2 plus Cl2, S O, uh, SO2 Cl2 exothermic, यानी कि डेल्टा एच क्या रहेगा इसके लिए, नेगेटिव रहेगा। ठीक है, ये तो पत, ये नेगेटिव रहेगा, नेगेटिव रहेगा और रिवर्सिबल दे रखा है मिक्सचर आप Cl2 SO2 का equilibrium is close close container. Okay, हाँ, तो इसमें पूछ रहा है which of the following is are true statement के बारे में पूछ रहा है बच्चों। जब भी, अच्छा आप लोगों ने ले चैटलियर प्रिंसिपल पढ़ा है, ले चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग अगर मान लीजिए रिएक्टेंट बढ़ाते हैं, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बढ़ती है तो रिएक्शन किस में मूव करती है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करेगी। ठीक है, और फॉरवर्ड डायरेक्शन में अगर मूव करेगी तो सराउंडिंग जो होगा उसका टेम्परेचर क्या हो जाएगा आपका, इंक्रीज हो जाएगा। जब टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा तो the pressure inside the container will not change, नहीं नहीं नहीं, the temperature will not, temperature तो इंक्रीज होगा, टेम्परेचर क्या हो जाएगा आपका, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, सराउंडिंग का टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो उसका भी, हाँ, तो बिल्कुल ऑप्शन सी जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके बच्चों, तो इस क्वेश्चन में देखते हैं जो आपका स्लोएस्ट स्टेप्स होता है ना वो आपका आरडीएस होता है। आरडीएस बोले तो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है। ठीक है, इसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, इसके लिए अगर हम लोग रेट की वैल्यू लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, आ, आ, ये लिखते हैं हम लोग, यहाँ पे लिख लेते हैं एक बारी रिएक्शन लिख लेते हैं, क्या लिख रखा है, A plus B changing into C plus D. ठीक, तो अगर मुझे इसके लिए आर लिखना है तो ये हो जाएगा आर प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा आपका, ए का कॉन्सेंट्रेशन और बी का कॉन्सेंट्रेशन। इसी तरीके से लिखेंगे तो आर इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, के ए का कॉन्सेंट्रेशन और बी का कॉन्सेंट्रेशन लिख सकते हैं क्या, यस नो बच्चों, पक्का रेट लॉ जो होगा वो इसी तरीके से लिखा जाएगा इसके लिए, यस। तो इसमें आपका ऑप्शन आ जाएगा आपका सेकंड। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Okay, excited hydrogen atom emits light in the ultraviolet region. तो आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है 2.47, हाँ, with the frequency the energy. अरे ये तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इक्वल्स टू क्या होता है बेटा, एच नहीं होता है, है ना। एच की आपकी प्लैंक कांस्टेंट है, प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू गिवन है हमें, क्या है ये 6.63 इंटू टेन की power minus thirty four multiply by nu की वैल्यू कितनी दे रखी है आपकी, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या दे रखी है आपकी 2.47 मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर 15। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका टेन की पावर थर्टी फोर और 15, तो ये आ जाएगा आपका द फाइव, हाँ one point six four zero into ten की पावर माइनस एटीन जूल। डन बच्चों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों। तो ये है आपका 1 मोल ऑफ बेंजीन दे रखा है कंबशन के लिए, both the reactant and products are at 28 के। ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, इक्वेशन लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, सबसे पहले इक्वेशन लिख लेंगे, C six H six plus O two changing into C O two plus H two O. ठीक है, सबसे पहले जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले रिएक्शन को, इस इक्वेशन को बैलेंस करने की कोशिश करो। ठीक है, तो यहाँ पे कार्बन 6 तो यहाँ पे भी 6 लगा देते हैं, हाइड्रोजन 6 तो 3 से मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों, और ऑक्सीजन को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, ऐसा करते हैं, इसको थोड़ा सा साइड कर देते हैं, यहाँ पे हम लोग फिफ्टीन बाई टू लिख दें क्या, यस, ठीक है, ओके। तो ये आपका लिक्विड में रहेगा, ये आपका गैस फॉर्म में रहेगा, ये आपका गैस फॉर्म में रहेगा और ये आपका लिक्विड फॉर्म में रहेगा। डेल्टा एन जी जो होता है बेटा वो क्या होता है, डेल्टा एन जी जब हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो वो क्या होता है आपका, जो भी नंबर ऑफ, जो भी नंबर ऑफ मोल्स होते हैं गैसेस के जो क्या होते हैं चेंज होते हैं उसको लिखते हैं। तो यहाँ पे six minus fifteen by two कर दो बेटा, यस, और अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus fifteen six two minus three by two, ये हो जाएगा आपका कितना, minus three by two. Yes, next question पे मूव करें, आसान क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रहा है आपका, हाँ, crystal defects indicate the diagram below is. ठीक है, यहाँ से क्या मिसिंग है, यहाँ से Na प्लस मिसिंग है बेटा, है ना, पता चल रहा होगा। यहाँ से Cl माइनस मिसिंग है, यहाँ से भी Na प्लस मिसिंग है, यहाँ से Cl माइनस मिसिंग है। तो अगर आप इस पूरे स्ट्रक्चर को अगर आप देख रहे हो, जैसे अपने अपन ने अभी अभी एक क्वेश्चन डिस्कस किया था कुछ टाइम पहले, शायद फर्स्ट क्वेश्चन ही था मेरे हिसाब से, तो उसके अंदर भी सेम मैंने बताया था कि जहाँ पे हम लोग पूरा का पूरा बैच हटा देते हैं, यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो सोडियम के भी इक्वल नंबर, अ, मतलब कि पॉजिटिव यानी कि कैटायन के भी इक्वल नंबर मिसिंग है और एनायन के भी इक्वल नंबर मिसिंग है, पूरा एक बैच मिसिंग है NaCl, NaCl का। तो इस टाइप के जो डिफेक्ट्स होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम लोग, शॉर्टकी डिफेक्ट्स। तो ऑप्शन भी क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Okay, which of the following ions has maximum magnetic moment. बच्चों मैग्नेटिक मोमेंट हम लोग किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं? मैग्नेटिक मोमेंट होता है आपका, मैं एम एम लिख रही हूँ शॉर्ट में, ये होता है आपका under root N into N plus two, और इसकी यूनिट जो होती है उसको लिखते हैं हम लोग बोर मैग्नेट्रॉन। बात समझ में आ रही है? ठीक है, यहाँ पे एन क्या होता है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। क्या है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। बात समझ में आ रही है बेटा? चलो ठीक है, सबका निकाल के देख लेते हैं। वो पूछ रहा है which of the following maximum बताना है बेटा, है ना, मैक्सिमम बताना है इस क्वेश्चन के अंदर। तो अगर हम बात करते हैं स्कैंडियम के लिए, तो स्कैंडियम आता है तुम्हारा 21 पे, ये हो जाएगा आपका आर्गन तो सेम रहेगा, ये हो जाएगा आपका कितना three D one four S two, है ना। तो इसके अंदर अगर नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो ये तो जीरो आ जाएगा बच्चे, है ना। टी आई प्लस थ्री के लिए बात करते हैं तो ये आएगा तुम्हारा किस पे, टी आई प्लस थ्री जाता है तुम्हारा। स्कूल टीचर बताओ कौन सा नंबर है, 22, ठीक है। तो ये जाएगा आपका again argon and then three D कितना जाएगा, three D two four S two, तो इसके पास हो जाएगा unpaired electron one, one into one plus two करके देखेंगे, ठीक। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें किसके लिए, क्रोमियम के लिए बात करें तो ये हो जाएगा आपका थ्री डी फाइव आर्गन, मैं डायरेक्टली लिख रही हूँ यहाँ पे, ठीक है बेटा, हो जाएगा आपका आर्गन क्या हो जाएगा थ्री डी फाइव और फोर एस वन, तो इसके अंदर आएंगे तीन इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो इसके हो जाएंगे, इसके पास कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे तीन। और अगर आयरन के लिए बात करेंगे तो आयरन के पास आएगा थ्री डी सिक्स, ठीक है, तीन जाएंगे तो इसके पास आ जाएंगे पाँच। ये जो वैल्यूज मैंने लिखी है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के लिखी है, तो maximum number of unpaired electron किसके आ रहे हैं, आयरन के आ रहे हैं, तो बहुत नॉर्मल सी बात है, तो उसका मैग्नेटिक मोमेंट भी सबसे ज़्यादा किसका आएगा, आपका आयरन का आएगा। ठीक है बच्चे, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए सी वेरीज करेगा टाइम के साथ, ग्राफ बनाना है इसका। देखिए तो हम लोग एक चीज़ जानते हैं फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए सी टी इक्वल्स टू क्या होता है, सी नॉट ई की पावर माइनस के टी। ठीक है, एल एन ले ले, लॉन ले ले सबके लिए, L N C T equals to क्या हो जाएगा, इस पूरे का अगर लेंगे तो एल एन क्या हो जाएगा, सी नॉट ई की पावर माइनस के टी हो जाएगा, येस और नो। ठीक है, यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये मैं सिर्फ ये वाला वैल्यू अभी सॉल्व कर रही हूँ, एल एन आपका सी टी साइड में रख रहे हैं, ठीक है, तो हो जाएगा L N C naught plus क्या हो जाएगा ये एल एन ई की पावर माइनस क्या हो जाएगा के टी। ये एल एन क्या होता है, ई की पावर में होता है, तो जैसे अपन लॉग टेन बेस टेन लेते तो उसकी वैल्यू वन लिखते तो इसकी वैल्यू भी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो यहाँ पे हम लोग इसको ऐसा लिख दें क्या, L N C naught minus K T, बात समझ में आ रही है क्या? और ये हो जाएगा आपका यहाँ पे एल एन सी टी, ठीक। तो ये y equals to m x जैसा कुछ लग रहा है क्या? ये मैंने y ले लिया, ठीक है, ये ले लिया मैंने अपना, ये हो गया मेरे पास एम एक्स, ये ये हो गया मेरे पास एम एक्स और ये क्या हो जाएगा हमारा c। तो अगर हम लोग बात करेंगे, अगर हम लोग ग्राफ बनाएंगे ना बेटा, तो वो इस तरीके से टाइम के साथ अगर वेरी करेगा, ये यहाँ पे मैं डिफरेंट पेन यूज़ कर लेती हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाएगा कि मैं क्या बताना चाह रही हूँ। ये हो जाएगा तुम्हारा एल एन सी टी के लिए अगर बात करेंगे और टाइम के रेफरेंस में बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा आपका लीनियरली डिक्रीज हो जाएगा। अब देखो नेगेटिव में जा रहा है ये, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से लॉग सी जो होगा डिक्रीज करेगा linearly with the time T. Option B जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। यस बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Okay, element B form CCP structure, CCP structure and A occupies half of octahedral voids. सबसे पहली बात, सीसीपी स्ट्रक्चर्स के लिए अगर हम लोग बात करते हैं तो उसमें होते हैं लेटिस पॉइंट्स। लेटिस पॉइंट्स की अगर हम बात करते हैं तो हम लोग इसके लिए लेते हैं Z। मैं ऐसे लिख देती हूँ इसको थोड़ा सा। लेटिस पॉइंट्स के लिए बात करते हैं, लेटिस पॉइंट्स Z जो होता है इसके लिए, तो ये है आपका कितना, फोर होता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड्स के लिए, टेट्राहेड्रल वॉइड्स के लिए बात करते हैं तो ये आते हैं आपके टू जेड, ठीक है, यानी कि ये कितना हो जाएगा एट। और अगर हम बात करते हैं किसके लिए, ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के लिए, ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के लिए बात करते हैं तो ये भी क्या आता है जेड, यानी कि ये भी क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा। अच्छा, अब मैं क्वेश्चन पे आ रही हूँ, ये सीसीपी स्ट्रक्चर्स के लिए बेटा, ये सीसीपी स्ट्रक्चर्स के लिए ये फे, फेस सेंटर्ड होते हैं, जितने भी सीसीपी स्ट्रक्चर होते हैं सारे के सारे फेस, फेस सेंटर्ड होते हैं। सीसीपी बोले तो क्यूबिक सेंटर पैकेजिंग बोलते हैं, ठीक है, फेस सेंटर स्ट्रक्चर्स होती है सारी की सारी। चलिए ठीक है, क्वेश्चन पे आ रही हूँ मैं, ये बेसिक बता दिया सीसीपी के लिए ये सारी चीज़ें होती है। अच्छा, एलिमेंट बी जो है वो फॉर्म कर रहा है एक स्ट्रक्चर, बी जो है आपका सीसीपी स्ट्रक्चर है बी के पास, तो ये तो फोर हो जाएगा बेटा, है ना। और ए कर रहा है आपका ऑक्टाहेड्रल वॉइड, तो हाफ है ये, है ना। तो यहाँ पे अगर हम ए की बात करेंगे तो हो जाएगा four into one by two, ये हो जाएगा आपका कितना टू। और अगर हम बात करेंगे इसके लिए ऑक्सीजन एटम के लिए, तो ये है आपका टेट्राहेड्रल वॉइड, यानी कि ये हो जाएगा आपका टू जेड, यानी कि एट हो जाएगा। चलो अरेंज करते हैं इसको, तो ये जाएगा आपका ए किसमें जाएगा टू में, बी जाएगा फोर में और ओ जाएगा आपका एट में। सिंप्लीफाई कर सकते हैं इसको, ये हो जाएगा आपका ए बी टू, ओ क्या हो जाएगा आपका फोर।
तो A B two O four, B option क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा calculate the wavelength in nanometre, यानी कि लैम्डा कैलकुलेट करना है हमको। एसोसिएटेड विद, किसके साथ एसोसिएट कर रहे हैं देख लेते हैं, एसोसिएटेड विद 1.0 इंटू टेन की पावर, ओके, तो लैम्डा इक्वल्स टू होता है आपका, लैम्डा इक्वल्स टू होता है एच अपॉन एम वी, यही होता है बेटा, है ना। तो कर सकते हैं इसको आराम से, कितनी वेलोसिटी दे रखी है मूविंग, ओके एच की वैल्यू हमारे पास प्लैंक कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है six point six three into ten की power minus thirty four. Yes, mass किसका लेना है, प्रोटॉन का लेना है, ठीक है, प्रोटॉन का मास दे रखा है one point six seven into ten की power minus twenty seven multiply by velocity कितनी दे रखी है वन पॉइंट, ये इसको डायरेक्टली लिख दो टेन की पावर माइनस टेन की पावर थ्री दे रखी है। तो लैम्डा की वैल्यू हम आराम से निकाल सकते हैं। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका लमसम, मेरे हिसाब से आना चाहिए, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये मेरे हिसाब से आना चाहिए zero point four zero M M, ठीक है बच्चों, ये एन एम होना चाहिए, नैनोमीटर है ना, ये गलत लिख रखा है, यहाँ पे लिख देना एन एम, नैनोमीटर में, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके बेटो, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा work out the heat change calorie में दे रखा है when 40 gram of gas at 27 degree Celsius undergoes isothermal और रिवर्सिबल प्रोसेस दे रखा है, राइट, ठीक है, इनिशियल प्रोसेस। चलिए ठीक है, अगर आप लोगों को पता हो डेल्टा यू क्या होता है बेटा, डेल्टा यू इक्वल्स टू क्या होता है, क्यू प्लस डब्ल्यू, ठीक है। अगर हम बात करें आइसोथर्मल के लिए तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो क्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, माइनस डब्ल्यू। और ये किसके लिए बात कर रहा है, रिवर्सिबल के लिए, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है इसके लिए, minus minus two point three zero three क्या होता है, एन आर टी लॉग क्या होता है आपका P one upon P two, है ना। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी है और कुछ भी नहीं करना इस क्वेश्चन में, तो ये हो जाएगा पॉजिटिव में आ जाएगा बेटा ये, तो हो जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेंगे, किसके लिए बात करा है, हीलियम के लिए, वेट दे रखा है आपको फोर्टी, तो हो जाएगा फोर्टी अपॉन क्या हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई बाय आर की वैल्यू कैलोरीज के लिए अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो ये हो जाएगा two multiply by twenty seven degree Celsius अगर दे रखा है तो, और हमको क्या करना है, हाँ केल्विन में लेना है तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड लॉग, लॉग लिखना है sorry, three hundred log P one upon P two, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टेन। पूरे डेटा को जब हम लोग सॉल्व करेंगे बेटा, यहाँ पे इस पूरे डेटा को जब हम लोग सॉल्व करेंगे इस वाले डेटा को, तो ये आंसर आएगा आपका minus one three point eight one eight kilo calorie, ठीक है। तो ऑप्शन सेकंड जो होगा आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते हैं। यस बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो हमारे पास है पी सी एल फाइव को डिसोसिएट कर रहे हैं हम लोग fifty percent pressure of P equilibrium constant K P दे रखा है, which of the following relation is numerically correct. चलिए ठीक है, तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले पी सी एल फाइव की रिएक्शन लिखते हैं। पी सी एल फाइव क्या होता है बेटा, इसको ब्रेक करेंगे तो हो जाएगा P C L three plus C L two में, ठीक है, अब हम लोग टी इक्वल्स टू जीरो पे लिखते हैं। टी इक्वल्स टू जीरो पे ये क्या रहेगा, इसका concentration C, T equals to T पे क्या आ जाएगा, फिफ्टी परसेंट के लिए बात कर रहा है वो, तो C minus zero point five C लिख देती हूँ, ठीक है। ओके, इसका भी क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सी और इसका भी क्या हो जाएगा zero point five C. K P लिखते हैं इनके लिए, के पी क्या हो जाएगा आपका, ओके पी सी एल थ्री का कंसंट्रेशन और ये हो जाएगा आपका सी एल टू का कंसंट्रेशन, इसी तरीके से लिखते हैं बच्चों, यस है ना, और ये हो जाएगा आपका पी सी एल फाइव का कंसंट्रेशन, ठीक है ना। तो चलो वैल्यूज पुट करना। अच्छा आपको पता है क्या, मान लो कि हमें पार्शियल प्रेशर अगर दे रखा होता है तो हम लोग उसको किस तरीके से लिखते, इस तरीके से लिखते हैं क्या हम लोग कभी, ये अगर आप लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा हो इस तरीके से कि प्रेशर अगर हमको निकालना है किसी का भी पार्शियल प्रेशर, सपोज मुझे पी सी एल फाइव का ही लेना है, तो है ना हम लोग आ, क्या बोलते हैं उसका, आ, अगर हमें पी सी एल फाइव का क्या लेना है हमको, पार्शियल प्रेशर लेना है, तो ये हो जाएगा आपका मोल फ्रैक्शन ऑफ इसका P C L five into total pressure. इस तरीके से एक फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले के थ्रू आप इसको कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इसको कैलकुलेट करके देखते हैं बच्चों, निकालते सबका, जैसे P P C L five के लिए निकालते सबसे पहले, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका C minus zero point five C, है ना, और ये पूरा का पूरा टोटल कर दें इसको, ये हो जाएगा C minus zero point five C plus zero point five C plus zero point five C, और टोटल प्रेशर क्या दे रखा है, सिर्फ पी दे रखा है, ठीक है। ये डेटा गिवन है, तो अपन जब क्वेश्चन देखेंगे ना, आप क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा ये डेटा गिवन है, ठीक है, न्यूमेरिकल रिलेशन के लिए। तो ये आपका आएगा, ये सी से सी कैंसिल हो जाएगा, ये सारे सी कैंसिल आउट हो जाएंगे यहाँ पे कॉमन लेंगे तो, ठीक। तो ये बचेगा तुम्हारा, ये 0.5 से 0.5 भी कैंसिल हो जाएगा, हाँ तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बचेगा तुम्हारा 0.5 डिवाइडेड बाय 1.5 पी, ठीक। तो ये हो जाएगा तुम्हारा one by three P. As it is. अगर आप तुम किसका निकालोगे, पी सी एल थ्री का निकालोगे, तभी भी ये अपन ने किसके लिए निकाला है, ये अपन ने पी सी एल फाइव के लिए निकाला है, ठीक है। पी सी एल थ्री के लिए निकालेंगे अगर हम लोग प्रेशर इसका, तो ये भी आ जाएगा वन बाई थ्री पी, और उसका भी क्या हो जाएगा, प्रेशर क्या आ जाएगा आपका, सी एल टू का भी क्या आ जाएगा one by three P, sorry ये आ जाएगा आपका वन बाई थ्री पी, ठीक है, है ना। अब जब हम लोग इस पूरे डेटा को इसके अंदर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, यहाँ पे लिख रही हूँ मैं, दिख रहा है आप लोगों को, तो ये हो जाएगा आपका वन बाई थ्री पी, है ना, into one by three P divided by one by three P. तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो के पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका one by three P. Answer एक बार चेक कर लेते हैं क्या आ रहा है, पी इक्वल्स टू तो ये आ जाएगा ना, क्या निकाला था अपन ने, यही निकाला है शायद से ना, हाँ। के पी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा वन बाई थ्री पी, तो पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा थ्री के पी आ जाएगा। तो option second, sorry option second जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा, हाँ डन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करें बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक रिएक्शन दे रखी है, coefficients of N H three O C L minus N two H four for the balanced equation are respectively. ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं, रिएक्शन को बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कोशिश करते हैं रिएक्शन को बैलेंस करें। तो N H three O C L minus N H three plus O C L minus changing into, ये जाएगा तुम्हारा N two H four plus, और क्या दे रखा है इन्होंने, सॉरी ये जाएगा तुम्हारा, किधर चला गया क्वेश्चन, हाँ N two H four plus C L minus. ठीक है, सबसे पहले रिएक्शन को बैलेंस करेंगे बच्चों, तो ये N H three changing into किस में है, एन टू एच फोर में। यहाँ पे नाइट्रोजन कितने हैं, दो, तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई कर दूँ। अब अगर हाइड्रोजन के लिए बात करेंगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स, यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे टू एच प्लस कर दूँ बेटा। और ये पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए मैंने दो इलेक्ट्रॉन भी क्या कर दिए इसके अंदर ऐड कर दिए। डन। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे ओ सी एल माइनस के लिए, तो O C L minus changing into C L minus. ठीक है, हाइड्रोजन तो है नहीं, ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए एक मैंने क्या लगा दिया, एच टू ओ लगा दिया यहाँ पे, और यहाँ पे इस हाइड्रोजन को बैलेंस करने के लिए टू एच प्लस और इसको बैलेंस करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन। ठीक है, कर देंगे सॉल्व इसको, तो ये आ जाएगा तुम्हारा two N H three plus O C L minus N two H four plus C L minus plus H two. Yes, बाकी तो और कुछ दे नहीं रखा है, वरना और सर ओ एच माइनस के लिए किसी और के लिए दे रखा होता तो हम बेसिक मीडियम वगैरह का देख लेते हैं। यही दे रखा है डेटा ना। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, बैलेंसिंग ही पूछ रहा है ना, तो पूछ रहा है किस किस के लिए coefficients of N H three O C L और N two H four, N H three O C L और N two H four, N H three O C L और एन टू वन वन। क्या आएगा इसका आंसर, टू वन वन, ये वाला ऑप्शन सी जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे मूव करते बच्चों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा molar conductance at infinity dilation dilution the strong electrolyte NaOH के लिए दे रखा है, NaCl BaCl2 के लिए वैल्यूज दे रखी है, और तुम्हारे पास डेल्टा एम नॉट। ओके, आसान क्वेश्चन है बच्चों, देखो कैसे करना है। कभी भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन दे रखा होता है तो हम लोगों को सबसे पहली बात तो हमको निकालना क्या है, बी ए ओ एच का होल ट्वाइस निकालना है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बी ए कहाँ से मिलता है, इससे मिल सकता है, है ना, और ट्वाइस ऑफ ये ओ एच, ओ एच का होल ट्वाइस दे रखा है, तो ओ एच मुझे किससे मिल सकता है, इसके ट्वाइस से मिल सकता है। तो अरेंज कर दो, कैसे लिखेंगे इसको कि भाई मुझे निकालना है डेल्टा एम नो इस तरीके से, ये किसका निकालना है, बी ए ओ एच का होल ट्वाइस का निकालना है। मैं डिफरेंट पेन से लिख देती हूँ उसको, ज़्यादा सही रहेगा। हाँ ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा आपका यहाँ पे डेल्टा एम नॉट, ये हो जाएगा आपका। सबसे पहले बी ए के लिए बात करेंगे तो क्या आ जाएगा बेटा, B A C L two आ जाएगा। ठीक है, सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है सिर्फ, और कुछ नहीं करना। और मुझे कितना चाहिए इसका, ट्वाइस चाहिए। ठीक है, तो मैं क्या कर दूँ, प्लस डेल्टा एम नॉट ये हो जाएगा किसका, ट्वाइस हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ ये एन ए ओ एच का हो जाएगा, अच्छा मुझे बताओ कि बच क्या क्या रहा है, दो तो ये क्लोरीन बचेंगे यहाँ पे, है ना, और दो क्या बचेंगे, सोडियम बचेंगे, तो NaCl का क्या बच रहा है, तो minus two delta M naught क्या हो जाएगा आपका, NaCl हो जाएगा। केवल और केवल वैल्यू पुट करनी है, जैसे ही आप वैल्यू पुट करोगे इसका आंसर आ जाएगा बच्चों। बात समझ में आ रही है। और जहाँ तक मुझे आ, जैसे अगर हम लोग क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके देखेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली जैसे हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, डेटा आप पुट करके देख लो, डेटा पुट करके देखोगे तो B A C L two के लिए देख लो पहले two forty eight multiply by ten की पावर माइनस फोर, है ना। उसके बाद ट्वाइस ऑफ दिस NaOH के लिए, NaOH के लिए वैल्यू क्या दे रखी है हमें, अच्छा मैंने गलत वैल्यू लिख दी ना, मैंने किसकी वैल्यू लिख, मैंने NaOH की वैल्यू लिख दी, मैंने गलत वैल्यू लिख दी। यहाँ पे हम लोग वैल्यू पुट करते हैं एक बारी, ये हो जाएगा आपका B A C L two के लिए अगर हम लोग वैल्यू लेंगे तो सबसे लास्ट वाली ये हो जाएगी आपकी टू एट्टी, है ना, टू एट्टी मल्टीप्लाई बाय टेन की power minus four plus twice of, ये NaOH का ट्वाइस दे रखा है तो NaOH के लिए आ जाएगा आपका multiply by two forty eight into ten की पावर माइनस फोर, ठीक है बेटा। और ये आएगा आपका minus two into N A C L के लिए कितना दे रखा है हमको, वन ट्वेंटी सिक्स दे रखा है ना, वन ट्वेंटी सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फोर। जब हम लोग इस डेटा को सॉल्व करेंगे पूरे को तो ये आएगा आपका फाइव ट्वेंटी फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर। डन बच्चों, आसान क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सिर्फ बेसिक सा लॉजिक लगाना है, बी एच का होल ट्वाइस पूछ रहा है वो, है ना, तो आराम से आपको जो डेटा है उससे आप कैलकुलेट कर सकते हो। डन, नेक्स्ट पे मूव करते हैं। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मोनोक्लिनिक यूनिट सेल के लिए बात कर रहे हैं, relation of sides and angles. अगर हम बात करते हैं मोनोक्लिनिक साइड्स एंड एंगल्स के लिए तो आपकी जो साइड्स होती हैं वो दोनों तीनों क्या होती है, बराबर नहीं होती हैं, और उसका जो एक एंगल होता है it is not equals to ninety, बाकी के दो एंगल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, नाइन्टी के इक्वल होते हैं। तो ऑप्शंस मैच कर लेते हैं बच्चों। आ, मेरे हिसाब से ऑप्शन सी जो रहेगा वो करेक्ट रहेगा, ठीक है। A is not equals to B not equals to C, sides क्या है तीनों अलग अलग हैं, और बीटा और गामा उन्होंने क्या दे रखा है, नाइन्टी डिग्री दे रखा है, और अल्फा क्या होगा, नाइन्टी डिग्री नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। What is the maximum wavelength line in the Lyman series of H E plus ion. Lyman की अगर हम लोग बात करते हैं बच्चों तो लाइमन के लिए एनर्जी वाला जो रेशो लेते हैं हम लोग, एनर्जी से जब गिराते हैं उसको तो वहाँ पर हम लोग एनर्जी के लिए लेते हैं एन इक्वल्स टू क्या लेते हैं टू, और वो किस में गिरेगा, एन इक्वल्स टू वन के अंदर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका एन वन, ये हो जाएगा आपका एन टू। अगर हम लोग रेडबर्ग जो हमारा फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, वेवलेंथ की बात करें तो one upon lambda equals to क्या होता है, R Z square one upon N one square minus one upon क्या हो जाएगा एन टू स्क्वायर, ठीक है। फॉर्मूले वैल्यू पुट कर दो सिर्फ, वन अपॉन लैम्डा आर के फॉर्म में बात कर रहा है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाइड्रोजन हीलियम टू इंटू टू, है ना, और ये हो जाएगा one upon one minus one upon क्या हो जाएगा फोर। जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो मेरे पास तो वन अपॉन लैम्डा जो आएगा वो क्या आएगा आपका थ्री आर, और अगर हम लोग बात करेंगे लैम्डा के लिए तो ये जाएगा अपन वन अपॉन थ्री आर। तो वेवलेंथ ही निकालें, मैक्सिमम वेवलेंथ क्या हो जाएगी आपकी one upon three R. Done, next question पे मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा two vessels of volume 16.4 two ideal gases दे रखी हैं, मॉलिक्यूलर एग्जिस्टेंस रिस्पेक्ट टेम्परेचर दे रखे हैं, एग्जर्ट 1.5, ठीक है। हमको रेशो निकालना है number of molecules of the former, ठीक है। देखना बेटा, तो हम लोग ऐसे लिख दें क्या, P one V one equals to क्या हो जाएगा एन आर टी, है ना, और P two V two, P two V two इस तरीके से अपन को सिर्फ रेशो ही तो निकालना है, तो अपन आराम से इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एन वन ले लो, यहाँ पे टी वन ले लो, ठीक है, आर तो कांस्टेंट है ही, तो हो जाएगा P two V two equals to क्या हो जाएगा N two R T two हो जाएगा, यस, ठीक। यहाँ पे अगर हम लोग बात करते तो फॉर्मूले में वैल्यू पुट करनी बेटा, और कुछ भी नहीं करना इसमें, यहाँ पे लिख देती हूँ, ज़्यादा सही रहेगा। तो ये हो जाएगा 16.4, है ना, और ये दे रखा है तुमको प्रेशर 1.5 इक्वल्स टू एन वन दे रखा है, एन वन तो निकलवा रहा है ना, है ना, into R into T one कितना दे रखा है तुमको 27 डिग्री, यानी कि 300 केल्विन हो गया, है ना। और अगर हम सेकंड की बात करेंगे तो हो जाएगा 5 लीटर, यानी कि 5 इंटू वॉल्यूम इसका, इसका कितना दे रखा है आपको 4.1 इक्वल्स टू हो जाएगा एन टू आर इंटू ये हो जाएगा आपका एग्जैक्ट कितना करा है 227, यानी केल्विन में अगर हम लोग बात करेंगे तो हो जाएगा 500 केल्विन, राइट। तो हम लोगों को निकालना है N one upon N two, N one upon N two अगर हम लोग निकालेंगे तो it will be equal to 2। जो इसका आंसर आएगा जब हम लोग इसमें डेटा पुट करेंगे, वैल्यूज जब हम लोग रखेंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 2। Done. Next question, for the combustion reaction 298, okay the following alternatives is correct, ठीक है, ओके। तो डेल्टा एच क्या होता है बेटा, डेल्टा एच इक्वल्स टू होता है delta U plus delta N G R T, ठीक है। यहाँ पे डेल्टा एन जी सबको पता है, डेल्टा एन जी क्या होता है बेटा, डेल्टा एन जी होता है नंबर ऑफ मोल्स जो चेंज होते हैं ना रिएक्टेंट से प्रोडक्ट की तरफ। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूंगी किसके लिए, डेल्टा एन जी के लिए, क्योंकि ये पूछ रहा है इसी टर्म में, डेल्टा एच और डेल्टा यू के टर्म में पूछ रहा है बेटा, है ना आंसर। तो डेल्टा एन जी की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये भी सॉलिड है, ये भी सॉलिड है, तो ये माइनस हाफ लिख दूँ क्या बच्चों, है ना। तो ये यहाँ पे हम लोग इसको पुट कर देते हैं, इस वाली वैल्यू को जो हम लोगों ने निकाली ना, ये वाली वैल्यू इसको पुट कर देते हैं, डेल्टा एच इक्वल्स टू हो जाएगा डेल्टा यू, है ना, minus one by two R T. अब अगर आप इसमें देखोगे तो ये डेल्टा यू में भी ये वाला क्या हो रहा है, कम हो रहा है, यानी कि डेल्टा यू की वैल्यू क्या है, बड़ी होनी चाहिए, greater than, delta U should be greater than किसके, डेल्टा एच के। तो मेरे हिसाब से डेल्टा यू बड़ा है और डेल्टा एच छोटा, यानी कि हमारे पास जो ऑप्शन है डेल्टा यू बड़ा डेल्टा ये वाला ऑप्शन सी जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। Next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन है the ratio of K P upon K C for the reaction. Okay ठीक है, हमारे पास जो फॉर्मूला होता है के पी अपॉन के सी के लिए, तो के पी इक्वल्स टू क्या होता है बेटा, के सी है ना, आर टी की पावर क्या होती है, डेल्टा एन जी लेते हैं हम लोग। इसके लिए डेल्टा एल जी निकाल लो, डेल्टा एन जी निकाल के देख लेते हैं। डेल्टा एन जी क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा वन और ये है हाफ प्लस वन माइनस में जाएगा ये रिएक्टेंट वन जाएगा one minus one plus one by two, तो ये हो जाएगा माइनस हाफ लिख दूँ क्या इसको, है ना, माइनस हाफ आ रहा है। और इस वाली वैल्यू को के पी इक्वल्स टू लिख दो के सी आर टी की पावर क्या हो जाएगा माइनस हाफ, है ना। अगर हम चाहें तो इसको हम लोग इस तरीके से बेटा यहाँ पे सॉल्व करिए बाकी का question, K P equals to क्या हो जाएगा K C upon under root R T लिख दूँ इसको, लिख सकते हैं, है ना। और ये पूछ रहा है किसके लिए, के पी अपॉन के सी के लिए पूछ रहा है ना, K P upon K C equals to क्या हो जाएगा अंडर रूट वन अपॉन क्या हो जाएगा ये आर टी हो जाएगा बेटा। तो ऑप्शन फर्स्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। क्वेश्चन कह रहा है कि 3.6 gram of oxygen is adsorb, adsorb हो रहा है बच्चों किस पे, 1.2 ग्राम ऑफ मेटल पाउडर पे, ठीक है। और वो पूछ रहा है what volume of oxygen adsorb per gram of the adsorbent at 1 ATM and 273 kelvin. सबसे पहले ऐसे क्वेश्चंस, ये मोल कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, बेसिक सा क्वेश्चन है बिल्कुल, कैसे सॉल्व करना है, सोचना कैसे है। देखिए हम लोग इसको एक बारी मैं पेन चेंज कर लेती हूँ ताकि आप लोग इजीली देख पाओ। देखिए 1.2 ग्राम मेटल पाउडर जो है वो कितने ग्राम आपको जो आपका एड्सॉर्ब हो रहा है वो कितने ग्राम ऑक्सीजन एड्सॉर्ब हो रहा है आपका हो रहा है बच्चों 3.6 ग्राम, ठीक है। तो 1 ग्राम के अंदर कितना होगा, 1 ग्राम के अंदर हो जाएगा बच्चे 3.6 डिवाइडेड बाय 1.2। तो मैं यहाँ पे ऐसा लिख दूँ क्या, 3 gram of oxygen, is this correct और नॉट बच्चे? यस yes? अच्छा, अब मेरे से, अब मैं अगर आप लोग बोलो तो यहाँ पे हम लोग नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं ऑक्सीजन के। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे N O two, number of moles of O two कितना आएगा बच्चों, गिवन मास डिवाइड डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, इसका मास कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा, ठीक है। ये नंबर ऑफ मोल्स आ गए। अब क्वेश्चन कह रहा है कि what volume of oxygen adsorb, volume पूछ रहा है। वॉल्यूम कैसे निकालते हैं आपको पता है, वॉल्यूम कैसे निकालते हैं? वॉल्यूम के लिए हम लोग क्या करते हैं, number of moles three by thirty two multiply by क्या जाएगा 22.4। जब आप लोग इसको सॉल्व करोगे इस डेटा को बच्चों तो ये आएगा आपका अप्रोक्सीमेटली 2.1 लीटर। कितना आएगा आपका 2.1 लीटर, ठीक है, वॉल्यूम। और क्योंकि हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं, आ, पर ग्राम के हिसाब से बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपका ग्राम इनवर्स हो जाएगा। तो ऑप्शन सी जो रहेगा वो क्या रहेगा इसके लिए करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, general formula of solid in zinc blende structure is. Zinc blende के लिए बात कर रहे हैं। जिंक ब्लेंड की अगर हम लोग बात करते हैं तो जिंक ब्लेंड का फॉर्मूला होता है बच्चों जेड एन एस। क्या होता है formula, Z N S, zinc sulphide जिसको हम लोग बोलते हैं, उसका जो आपका मेटलर्जी में हम लोग जो नाम यूज करते हैं उसका नाम क्या होता है, जिंक ब्लेंड होता है।
ठीक है, अगर आप बात करोगे एस माइनस टू के लिए बच्चों, इसको ब्रेक करेंगे तो एस माइनस टू और Z plus Z N plus two आएगा बच्चे। ठीक है, अगर हम बात करेंगे एस माइनस टू के लिए तो एस माइनस टू होता है सी सी पी के लिए, ठीक है, क्यूबिक सेंट्रल पैकेजिंग जिसको बोलते हैं, तो ये आएगा आपका जेड के हिसाब से, तो जेड आएगा इसका कितना, फोर। ठीक है, अच्छा अगर हम बात करते हैं जेड एन प्लस टू के लिए तो ये होता है आपका हाफ ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड। ठीक है, half of tetrahedral void. Tetrahedral void मैंने आपको बताया हुआ है, एक क्वेश्चन हमारा बीच में भी आया था टू जेड, यानी कि कितना हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, तो ये कितना हो जाएगा एट, तो ये भी कितना आएगा फोर। अगर हम लोग यहाँ से फॉर्मूला फ्रेम करेंगे तो this will become Z N four और एस फोर। अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या बनेगा बेटा, जेड एन एस बनेगा। तो ये किस टाइप का हुआ आपका, ए बी टाइप का। ऑप्शन सी जो रहेगा वो क्या रहेगा आपका, करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ओके, मोल फ्रैक्शन के लिए बात कर रहा है of solute in one molal aqueous solution is. अगर हम बात करते हैं किसके लिए बच्चों, मोल फ्रैक्शन के लिए। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, अच्छा उसने दे भी रखा है, पहले हम लोग गिवन डेटा पे बात कर लेते हैं। गिवन डेटा क्या है, वन मोलल एक्वस सोल्यूशन। इसका मतलब क्या है, मतलब होता है, यहाँ पे लिखते हैं one molal aqueous solution means, one molal aqueous solution means क्या मान, क्या मीनिंग होता है इसका, one mole of solute it is present in thousand gram of क्या हो जाएगा, सॉल्वेंट। क्या हो जाएगा, इसको ऐसा कर लेते हैं यहाँ पे, थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। ये वाली बात समझ में आ रही है क्या, सॉल्वेंट क्या है, एक्वस के लिए बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा, वाटर क्या हो जाएगा उसके लिए, सॉल्वेंट हो जाएगा। चलिए अगर हम बात करते हैं N solute, number of moles of solute क्या है बेटा, सॉल्यूट कितना दे रखा है, वन, वन मोल दे रखा है। अच्छा अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे एन सॉल्वेंट यानी कि number of moles of solvent अगर आइडेंटिफाई करूँ तो क्या हो जाएगा, डेटा मास कितना दे रखा है मुझे थाउजेंड, ठीक, और हमारे पास वाटर का मास कितना होता है, हाइड्रोजन के दो एटम, ऑक्सीजन का एक एटम, टोटल मास कितना हो जाएगा एटीन ग्राम, यही होगा बेटा। तो टोटल मोल अगर हम इसको सिंप्लीफाई करते तो इट विल बिकम 55.8, लमसम इतना ही आता है बेटा, ठीक है। अब मोल फ्रैक्शन के लिए बात करें, मोल फ्रैक्शन किसका निकालना है मुझे, सॉल्यूट का निकालना है। सी अगर हम बात करते हैं सॉल्यूट के मोल फ्रैक्शन के लिए तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, हम लोग मोल फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं एक्स से, तो मैंने लिखा यहाँ पे एक्स सॉल्यूट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, number of moles of solute one upon क्या हो जाएगा ना, और टोटल आपका जो क्या हो जाएगा सॉल्यूट और सॉल्वेंट का जो आ जाएगा आपका नंबर ऑफ मोल्स का, वो यहाँ पे लिख देंगे, टोटल मोल्स लिखते हैं यहाँ पे ना, तो वन प्लस कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे 55.8। और जब हम लोग इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये डेटा जो है वो आएगा आपका 0.0, ये आ जाएगा आपका 177, यानी कि आपका जो है ऑप्शन सेकंड जो होगा वो क्या हो जाएगा बच्चों आपका करेक्ट हो जाएगा। आप सारे बच्चे सिंप्लीफाई करके जरूर देखना, ठीक है, डेटा गिवन है, मैंने कैलकुलेशन की हुई है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि ये डेटा इस तरीके से आएगा। अगर आपको यहाँ पे, अच्छा ये क्वेश्चन तो सॉल्यूट के लिए पूछा गया है, अगर मान लीजिए क्वेश्चन आपको सॉल्वेंट के लिए पूछा जाता तो आप क्या करते, 55.8 ऊपर लिखते और नीचे क्या हो जाता, सेम डेटा आ जाता, राइट बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, आ, हाँ, which of the following will always lead to a non spontaneous change. ठीक है, हमारे पास जो डेल्टा जी होता है, गिब्स फ्री एनर्जी जो होती है, डेल्टा जी क्या होता है बेटा, डेल्टा जी इक्वल्स टू होता है delta H minus T delta S. ये वाली बात हम जानते हैं। और ये कैसा होता है बेटा, पॉजिटिव होता है हमेशा। कैसा होता है, पॉजिटिव। अगर हम बात करते हैं नॉन स्पॉन्टेनियस चेंज के लिए तो उसके लिए डेल्टा एच जो होता है वो क्या होता है आपका, बड़ा होता है किससे, जीरो से। और डेल्टा एस जो होता है वो क्या होता है आपका, छोटा होता है किससे, जीरो से। यानी कि डेल्टा एच क्या होता है आपका, पॉजिटिव, और डेल्टा एस क्या होता है आपका, नेगेटिव। यानी कि इसके हिसाब से देखें तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, डी ऑप्शन करेक्ट है, राइट बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगर आप लोग पूरे BITSAT के क्वेश्चंस भी उठा के देखोगे बच्चों, ये तो चलिए टॉप 51 क्वेश्चंस है, बाकी आपको जो लेवल मिलेगा वो मिलेगा आपको इजी टू मॉडरेट। बात समझ में आ रही है, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। अगर आप लोग थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़कर जाओगे, थोड़ा सा भी एक बार रिवाइज करके जाओगे, तो आप डेफिनेटली बहुत अच्छा पेपर, बहुत अच्छा टाइम करके आओगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, two P C L five reversible का साइन है, P C L four plus plus P C L six minus. Okay, hybridization निकालना है हमको, आराम से निकाल सकते हैं, इजीली कैलकुलेट कर सकते हो आप लोग हाइब्रिडाइजेशन। मैं सबसे पहले पी सी एल फाइव के लिए आप लोगों को बता रही हूँ, पी सी एल फाइव का देखते हैं, यहाँ पे लिख देती हूँ ना पी सी एल फाइव के लिए। ठीक, चलिए स्ट्रक्चर कैसा बनता है बच्चों, इस तरीके का बनता है, क्लोरीन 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 और क्लोरीन। अगर आप इसका स्टेरिक नंबर देखोगे तो कितना आएगा, फाइव आएगा। स्टेरिक नंबर क्या है, फाइव। तो इसके पास अगर आप बात करोगे तो कौन सा हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा, S P three D. Yes, तो पी सी एल फाइव का क्या आ गया हमारे पास, एस पी थ्री डी। ठीक है जी, नेक्स्ट के लिए बात करते हैं। नेक्स्ट कौन सा है हमारे पास, P C L four plus. Okay, P C L four के लिए बात करें बच्चों तो ये हो जाएगा आपका इस तरीके से, फॉस्फोरस क्लोरीन कितने हैं तुम्हारे पास, चार दे रखे हैं, तो ये इस तरीके से आ जाएगा, है ना। तो इसका स्टेरिक नंबर हो जाएगा कितना, फोर। स्टेरिक नंबर अगर फोर है तो ये किस में जाएगा आपका, एस पी थ्री के अंदर जाएगा। यस नो बताइए क्या जाएगा आपका, एस पी थ्री के अंदर जाएगा बच्चे। अच्छा, हम लोग बात करें किसके लिए, पी सी एल सिक्स के लिए बात कर रहे हैं। हम बात करें किसके लिए, पी सी एल सिक्स माइनस दे रखा है। ओके, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाएंगे, फॉस्फोरस क्लोरीन Chlorine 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 chlorine, कितने हो गए? सिक्स हो गए क्या भाई? सही बनाया स्ट्रक्चर, देख लेना। और इसके ओवरऑल के ऊपर क्या हो जाएगा आपका? नेगेटिव चार्ज। स्टेरिक नंबर देखोगे तो कितना है? सिक्स है। स्टेरिक नंबर क्या बेटा? सिक्स है, तो इसका हाइब्रिडेशन आ जाएगा आपका S P three D two. अगर हम लोग बात करेंगे इसके अंदर, इस पूरे प्रोसेस के अंदर हम बात करेंगे तो फर्स्ट का आ रहा है S P three D, second का आ रहा है आपका एस पी थ्री और थर्ड का आ रहा है S P three D two, यानी कि आपका फर्स्ट ऑप्शन जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा। डन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर रहे हैं, एकदम आसान से क्वेश्चन है, ठीक है। हाँ जी, which of the following set of quantum number is not possible for four P electron. ये क्वेश्चन आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटॉमिक स्ट्रक्चर से है, ठीक है। फोर पी का मतलब क्या है? एन की वैल्यू क्या है बेटा? फोर है, और एल की वैल्यू पी के लिए क्या होती है? वन होती है, यानी कि एम की वैल्यूज जो होंगी वो क्या होंगी? माइनस वन, जीरो और प्लस वन। और एस की अगर हम बात करेंगे तो प्लस माइनस हाफ हो जाएगा। ये मैंने आपको बेसिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दिया कि हाँ भाई फोर पी के लिए हम ये सारी चीज़ें कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट बच्चों। अच्छा चलिए ठीक है, option one, option two, A, option B, ये बोल रहा है नॉट पॉसिबल, ठीक है, नॉट पॉसिबल हमें निकालना है। ओके, बी आपका पॉसिबल है, यस, आपका डी पॉसिबल है, यस। अच्छा क्या आपका सी पॉसिबल है? क्या सी पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि एम की वैल्यू टू नहीं हो सकती, राइट, तो सी पॉसिबल नहीं होगा। और एन इक्वल्स टू वन, अच्छा दो क्वेश्चन आए, एक काम करते हैं इस वाले ऑप्शन को चेंज करके यहाँ पे फोर लिख लेते हैं, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन सी जो होगा वो क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा बच्चों। डन, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ओके, ये क्वेश्चन हमारे आज का टॉप 51 क्वेश्चंस का लास्ट क्वेश्चन है बच्चों। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन ग्राफ बता रहा है corresponding to L equals to two. L equals to two की वैल्यू किसके लिए होती है? कौन से सबशेल के लिए होती है? डी सबशेल के लिए होती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ बता नहीं रखा है तो मैं थ्री डी मान लूँ इसको, हाइड्रोजन एटम के लिए बात कर रहा है, ठीक है। रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन डी के लिए होता है तो वो स्टार्ट तो यहीं से होता है, देखो यहाँ से स्टार्ट होगा, यानी कि ये वाला क्रॉस हो जाएगा, ये वाला क्रॉस हो जाएगा, ये वाला तो ऑब्वियसली हो जाएगा क्योंकि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, बचा सिर्फ ये वाला। अच्छा, कभी भी अगर आप लोग डी के लिए रेडियल, रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जब हम लोग बात करते हैं तो वो कभी भी एक्सिस को टच नहीं करता बेटा, वो इन्फिनिटी को टच करता है। तो ऑप्शन सी जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चे, तो ये थे आपके टॉप 51 क्वेश्चंस Physical Chemistry के। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसे लगे, और आपके BITSAT की बहुत सारी अपडेट्स के साथ, बहुत सारी नई अपडेट्स के साथ आप Motion Online चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.
Motion है तो भरोसा है।